Video is not the main content of the page. ये एरर Google Search Console में कई बार video indexing report के अंदर दिखाई देती है। इस रिपोर्ट का मीनिंग क्या है, इसका असर क्या होता है, ये क्यों आती है और कैसे सॉल्व करना, ये सारी बातें हम आज के वीडियो में करेंगे। Hello everyone, I am Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Google Search Console की एक serious error video is not the main content of the page के बारे में, जो आपके video pages की परफॉर्मेंस को सीरियसली अफेक्ट कर सकता है। जैसा कि मैं हमेशा वीडियोस में बोलता रहता हूं कि जब आप लोग प्रैक्टिस करते हैं वीडियो देखने के बाद और प्रैक्टिस के बेस पर कॉमेंट्स करते हैं तो हमें आपके लिए सही कंटेंट प्लान करने में, बनाने में हेल्प मिलती है। आज के इस वीडियो का जो टॉपिक है वो आप ही में से एक व्यूअर के कमेंट से आया हुआ है। वैसे एक रिक्वेस्ट है कि एक ही कमेंट को अलग-अलग वीडियोस में या एक ही वीडियो में बार-बार पोस्ट ना करें, बिकॉज कई बार YouTube के ऑटोमेटेड सिस्टम रिपीटेड कमेंट्स को स्पैम समझकर फिल्टर ऑफ कर देते हैं, हमें पता नहीं लगेगा। तो इस चीज को थोड़ा ध्यान रख के कमेंट्स करिए। video indexing report देखने के लिए आपको Google Search Console के डैशबोर्ड में साइड बार में indexing सेक्शन में जाना होगा और video pages पर क्लिक करना होगा। इस video indexing report में आपको दो चीजें दिखाई देती हैं, नो वीडियो इंडेक्स्ड और वीडियो इंडेक्स्ड। बट ये है क्या? पेज इंडेक्स नहीं हो रहे हैं या वीडियो इंडेक्स नहीं हो रहे हैं? आखिर इस रिपोर्ट में एक्चुअली में क्या दिखा रहा है गूगल? थोड़ा ध्यान से सुनेंगे तो समझ में आ जाएगा। थोड़ा ध्यान रखिएगा, ये एक तरह से डबल indexing report है। आपके जितने भी ऐसे पेजेस हैं जो ऑलरेडी इंडेक्स्ड हो चुके हैं, उन पेजेस में से जितने पेजेस में वीडियोस हैं उनकी रिपोर्ट यहां इस टैब में दिखाई देती है। एग्जांपल से समझ लेते हैं। लेट्स से कि आपकी website पर 100 पेजेस हैं, इन 100 पेजेस में से 60 पेजेस इंडेक्स हो चुके हैं और 40 इंडेक्स नहीं हुए हैं। अब ये जो 60 इंडेक्स हुए पेजेस हैं, इनमें से 50 पेजेस पर एक एक वीडियो है और ये जो 40 नॉट इंडेक्स्ड पेजेस हैं, इनमें से 30 पेजेस पर एक एक वीडियो है। तो आपकी website पर टोटल कितने वीडियो हो गए? 50 और 30, 80। बट यहां इस रिपोर्ट में नो वीडियो इंडेक्स और वीडियो इंडेक्स दोनों का नंबर मिलाकर टोटल 50 ही होगा। वाई? क्योंकि सिर्फ इंडेक्स्ड हो चुके पेजेस में से जिसमें जितने वीडियोस हैं उनकी रिपोर्ट आपको यहां पर मिलेगी। अगर कोई पेज इंडेक्स हुआ ही नहीं है तो उसमें वीडियो है या नहीं है उसको यहां पर काउंट नहीं किया जाएगा। नाउ इन 50 वीडियो वाले पेजेस में से कुछ वीडियोस को गूगल इंडेक्स कर लेगा और कुछ को इंडेक्स नहीं कर लेगा। जिन्हें गूगल इंडेक्स कर लेगा वो पेजेस भी दिखाई देंगे, उनके साथ में वीडियोस भी इस तरह से दिखाई देंगे। लेकिन जिन वीडियोस को इंडेक्स नहीं करेगा उनके पेजेस दिखाई देंगे, पेजेस के साथ में वीडियो नहीं दिखाई देगा। ओके, सो पेजेस हो सकता है कि दिखाई दे जाएं बट वो वीडियो के साथ में दिखाई नहीं देंगे। नाउ गूगल आपके इंडेक्स हो चुके पेजेस पर जो वीडियोस हैं उन्हें क्यों नहीं इंडेक्स कर रहा है, इसके कई सारे रीजन हो सकते हैं, जिसमें से एक है video is not the main content of the page, which is the topic of today's video. Now इस एरर का मीनिंग बड़ा ही सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड है, जो ये बोल रहा है वही कर रहा है। गूगल बॉट को ये लगता है कि आपने जिस वीडियो को अपने पेज में लगाया है, एम्बेड किया है, वो उस पेज का मेन कंटेंट नहीं है।
अब ये जरूरी क्यों है कि मेन कंटेंट हो? बिकॉज जब गूगल किसी क्वेरी के रिजल्ट में एक वीडियो वाले पेज को सर्च रिजल्ट्स में दिखाता है तो इसका मतलब है कि सर्च करने वाला यूजर उस वीडियो को देखेगा। बट अगर वो वीडियो पेज के कंटेंट से रिलेटेड ही नहीं है तो उस वीडियो को देख के सर्च करने वाले को कोई बेनिफिट नहीं होगा, तो उस वीडियो को सर्च रिजल्ट्स में दिखाने का भी कोई फायदा नहीं है। एक एग्जांपल ले लेते हैं। लेट्स से हम गूगल पर सर्च करते हैं how to tie a tie, tie कैसे बांधें। सर्च रिजल्ट्स पेजेस में यहाँ पर जितने भी पेज दिखाई दे रहे हैं उनमें से एक पेज में वीडियो है, बट वो वीडियो इस बारे में नहीं है कि टाई को बांधे कैसे, बल्कि वो एक वीडियो टेस्टिमोनियल है उन क्लाइंट्स का जिन्होंने वेबसाइट से टाई बांधना सीखा और जीवन में तरक्की मिल गई। मे बी टाई बांधना सीख के इंटरव्यू देने गए, सिलेक्शन हो गया, जॉब लग गई। आपके लिए वीडियो यूजफुल हो सकता है, यानी कि आप जो वेबसाइट के ओनर हैं या एसईओ हैं, आपके लिए वीडियो बहुत जरूरी है क्योंकि आप कस्टमर के टेस्टिमोनियल डाल रहे हैं। लेकिन सर्च करने वाले के लिए वीडियो यूजफुल नहीं है क्योंकि वो ये नहीं सिखा रहा है कि टाई कैसे बांधनी है। अब जॉब लगेगी तब वो बाद में थैंकफुल होगा, अभी तो सिर्फ टाई बांधना सीखना है। सो नाउ आप ही सोचिए कि इस वीडियो को सर्च रिजल्ट्स में दिखाने का फायदा क्या है। ये था फर्स्ट रीजन। सेकंड रीजन ये भी हो सकता है कि इस पेज पर एक से ज्यादा वीडियोस हैं, तो गूगल बॉट को अब ये नहीं पता कि पेज के मेन कंटेंट के लिए कौन सा वीडियो यूज किया जाए, इट इज कंफ्यूज्ड। कई दफा लोग अपने बिजनेस साइट के होम पेज पर दो तीन कस्टमर टेस्टिमोनियल वाले वीडियो डाल देते हैं। नाउ वीडियो टेस्टिमोनियल जरूरी है, लेकिन होम पेज के कंटेंट से लेना देना नहीं है। होम पेज आपके बिजनेस के बारे में है, बिजनेस की अच्छी क्वालिटी की वजह से जो कस्टमर बने उनका एक्सपीरियंस डायरेक्टली इस पेज से रिलेट नहीं कर रहा है, लेना देना नहीं है। और उस पर भी एक से ज्यादा वीडियो टेस्टिमोनियल है होम पेज पर, तो गूगल बॉट अगेन और कंफ्यूज हो जाता है। सो, अगर आप इस एरर का मतलब समझ गए हैं तो अब इसके सोल्यूशन के बारे में बात करते हैं, और अगर नहीं समझे हैं तो hello everyone, Amit Tiwari blah blah blah, वहां से आप फिर से वीडियो को देखना शुरू करें। कई बार लोग कमेंट करते हैं कि सोल्यूशन नहीं बताया वीडियो में, बताया है, आपने वीडियो को ध्यान से देखकर समझा नहीं है। अगर कोई खास हिस्सा समझ में नहीं आया है, वीडियो का कोई पॉइंट नहीं समझ में आया, तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं, but let's try to understand the concept first. एक बार में समझ में नहीं आता है तो रिवाइंड करके दोबारा से देखिए। कभी लाइफ में एबीसीडी भी हजारों बार रिवीजन करके ही आपने देखी होगी। Go easy on yourself, give yourself some time. अब देखते हैं कि इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है। नंबर एक, अपने वीडियोस के लिए डेडिकेटेड पेजेस बनाइए। अभी एग्जांपल में हमने रिव्यू देखा था ना, वीडियो टेस्टिमोनियल वाला रिव्यू देखा था। एक पेज बनाइए, इसका टाइटल सेट कर दीजिए X Y Z product by so and so brand reviewed by mister and missus ABCD. इसी को आप एच वन भी रख सकते हैं। पेज में थोड़ा सा डिटेल डालिए कि प्रोडक्ट क्या था या सर्विस क्या थी, कब प्रोडक्ट या सर्विस फला कस्टमर ने परचेज करी है, और उसके नीचे अपना वीडियो एम्बेड कर दीजिए। सो ये वीडियो इस पेज का मेन कंटेंट हो गया और सर्च रिजल्ट्स पेज में ये दिखाई देगा। अब नाउ एक पेज पर एक वीडियो मेन कंटेंट हो गया। अब आप इसी वीडियो टेस्टिमोनियल को, इसी वीडियो को होम पेज पर भी एम्बेड कर सकते हैं। कोई ऐसा रूल नहीं है कि उसी वीडियो को आप सिर्फ एक ही पेज पर डालेंगे, दूसरे पेज पर डाल नहीं सकते।
ये किसी और भी पेज पर एम्बेड करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। उसे एक वीडियो टेस्टिमोनियल, जो रिव्यू वाला वीडियो है, वो आपका एक सर्च रिजल्ट्स पेज में आ जाएगा और होम पेज पर भी अपनी मर्जी के हिसाब से आप यूज कर सकते हैं, दोनों पर्पस सॉल्व हो जाएंगे, राइट। नंबर दो, अगर सेपरेट पेज नहीं बनाना चाहते हैं या नहीं बना सकते हैं तो फिर वीडियो का टॉपिक उसका कंटेंट पेज के पर्पस से मैच करता हुआ होना चाहिए। For example same home page है, इस पेज पर रिव्यू वाला वीडियो मेन कंटेंट नहीं हो सकता है, लेकिन अगर वीडियो आपके बिजनेस का इंट्रोडक्शन वीडियो है, इंट्रो वीडियो है या फिर लॉन्च का वीडियो है तो वो रिलेट करेगा। ऐसे वीडियोस को आप होम पेज पर ऐड कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, ये इंडेक्स हो जाएगा। नंबर तीन, एक ही पेज पर एक से ज्यादा ऐसे वीडियोस को मत यूज करिए जो सेम इंपॉर्टेंस के हों। फॉर एग्जांपल हमारे होम पेज पर ही अभी मैंने बोला कि लॉन्च वीडियो आप डाल सकते हैं, लेकिन दो लॉन्च वीडियो डाल देंगे तो गूगल बॉट फिर से कंफ्यूज हो जाएगा कि कौन सा वीडियो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज सर्च रिजल्ट्स पेज में सिर्फ एक ही वीडियो दिखाना है। सो, अगर आपके पास एक जैसे एक ही टॉपिक पर एक ही सिमिलर इंपॉर्टेंस वाले ज्यादा वीडियोज हैं तो उन्हें एक ही पेज पर पोस्ट मत करिए, अलग-अलग पेजेस बना दीजिए और इसके बाद उन वीडियोज को एक एक करके पोस्ट करिए। आपके पास पेजेस ज्यादा होंगे तो उनके रैंक होने के चांसेस भी बढ़ जाएंगे, ज्यादा ट्रैफिक आए, ज्यादा पेज से नुकसान तो कुछ भी नहीं होना। सो, सिर्फ ये तीन चीजें फॉलो करिए, आपके सारे वीडियोस वीडियो वाले पेजेस पर जाकर गूगल में दिखाई देने लगेंगे, इंडेक्स हो जाएंगे। डन। नाउ अगर समझ में आ गया है, मजा आया वीडियो में, तो वीडियो को शेयर करिए ताकि YouTube को पता चले कि आपको किस तरह का कंटेंट अच्छा लगता है, ताकि आपको ऐसा ही कंटेंट ज्यादा दिखाए, इधर उधर की फालतू चीजें ना दिखाए। मे बी मेरे चैनल के कुछ वीडियोस हो, मे बी उमर भाई के कुछ वीडियोस हो, मे बी किसी और अच्छे चैनल के वीडियोस हो, बट आपको अच्छा कंटेंट ही देखने को मिलेगा। तो गूगल के एल्गोरिदम्स की भी हेल्प करिए, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from amittiwari.net and I will see you next time. Take care.